Hello बच्चों, welcome to my channel social lane. आज हम आपके लिए एक टॉपिक लेकर आए हैं हिस्ट्री का chapter one nationalism in Europe से। कि जो इस नेशनलिज्म इन यूरोप में है ना, बच्चे बहुत डरते हैं एक टॉपिक से। टॉपिक का नाम है यूनिफिकेशन। तो यूनिफिकेशन बोलते के साथ आपको समझ में आएगा क्या किसकी बात हम कर रहे हैं, जर्मनी, इटली और ब्रिटेन की। तो तीनों तो एक बार नहीं हो पाएगा एक वीडियो क्लिप में, तो हम आपके लिए आज डिस्कस करने वाले हैं Unification of Germany का। तो ऐसा टॉपिक भी आपको वही दिख रहा है, Unification of Germany का। तो जो जर्मनी है ना, इसमें कुछ चीज़ें हैं जो आपको फ्लैशबैक में भी देखना होगा और ये देखना होगा कि जर्मनी यूनाइट कैसे हुआ। ज़्यादातर बच्चे इसमें कंफ्यूज रहते हैं कि ये जर्मनी जो है ना, इसको कौन यूनाइट किया। हालांकि जर्मनी को यूनाइट करने का प्रयास मिडिल क्लास वालों ने किया था, लेकिन ये जो एफर्ट्स था जर्मनी को नेशन स्टेट बनाने का, ये इसमें ज़्यादातर योगदान मिला कंजर्वेटिव्स का और इनको इन्होंने बना दिया नेशन स्टेट्स। तो वही आज देखते हैं कैसे ये नेशन स्टेट्स के रूप में सामने आया। <coughs> अपडेट को इग्नोर करो और सीधा टॉपिक पे आओ। टॉपिक देखो क्या कह रहा है, after 1848 nationalism in Europe move away from its association with democracy and revolution. 1848 के बाद क्या हुआ ना कि ये जो नेशनलिज्म वाली फीलिंग था, नेशनलिज्म वाली जो फीलिंग पूरे यूरोप के अंदर सर्कुलेट हो रही थी 1789 के बाद, ये जो फीलिंग्स थे ना, ये रिलेट करता था किस चीज़ से, दो चीज़ों से। कौन कौन सा दो चीज़ है, एक, एक डेमोक्रेसी से है और दूसरा रिवॉल्यूशन से। बट इससे ये बाहर निकल करके ये सिस्टम अब खत्म हो गया। अब नेशनलिज्म और डेमोक्रेसी जैसी बातें नहीं हो रही है नेशनलिज्म को लेकर के, अब इससे कुछ अलग बातें हो रही है। अलग क्या बातें हो रही है, तो अलग बातें में यहाँ देखो क्या है, ये जो नेशनलिस्ट सेंटिमेंट था इसका इस्तेमाल, nationalist sentiments were used by conservatives for promoting state power and achieving political domination. ये जो नेशन वाला सेंटिमेंट्स था ना, जो मिडिल क्लास वाले लोगों को ज़्यादातर क्या करता था, मोटिवेट करता था नेशंस को लेकर के, ऐसे सेंटिमेंट्स का इस्तेमाल करके कंजर्वेटिव्स लोग लोगों को मोबिलाइज करने के लिए, उनका सपोर्ट पाने के लिए और क्या करने के लिए, दूसरे टेरिटरीज को अपने कब्जे में लेने के लिए। देखो, achieving political dominations and promote nation state power, मतलब अपने पावर को इनकरेज करने के लिए, दूसरे राज्य को कब्जे में लेने के लिए ये नेशनलिस्ट सेंटिमेंट का प्रयोग किया करते थे। कौन लोग? कंजर्वेटिव्स लोग। तो ये कंजर्वेटिव्स कौन है पहले ये जानना, हालांकि ये टॉपिक आप पहले ही पढ़ चुके हो, कंजर्वेटिव्स कौन होते हैं, ये कह सकते हो conservatives people those stressed the importance of tradition, established institutions and customs. मतलब वो लोग जो पुराने व्यवस्था, पुराने संस्था, पुराने कस्टम्स को फॉलो करते हो, उसको बनाए रखने का प्रयास करते हो, डेवलपमेंट में बिलीव नहीं करते हो, ये लोग कंजर्वेटिव्स थे। और यही लोग यहाँ क्या कर रहे हैं, नेशनलिस्ट सेंटिमेंट का उपयोग करके और क्या कर रहे हैं, अपने स्टेट के पावर को इनकरेज कर रहे हैं, अपने स्टेट के पावर को एक्सपैंड कर रहे हैं। तो ये है कौन? <coughs> सॉरी, इसका एग्जाम्पल क्या होगा? इसका एग्जाम्पल देखो सबसे बेस्ट है जर्मनी और दूसरा इटली।
तो इसलिए जर्मनी का एग्जाम्पल हम लोग देखने वाले हैं। तो जर्मनी को कौन यूनाइट करना चाहता था, जर्मनी यूनाइट कैसे हुआ, ये हम लोग देखने वाले हैं। तो जर्मनी को यूनाइट करने में सबसे पहले जो लोग आए वो थे middle class Germans. Middle class कौन है पता है ना आपको? मिडिल क्लास जो रिवॉल्यूशन से, सॉरी इंडस्ट्रियल रिवॉल्यूशन, सिटीज और टाउन के ग्रोथ के बाद इमर्ज हुए थे पूरे यूरोप के अंदर। तो ये न्यू मिडिल क्लास जो जर्मनी के थे, ये चाहते थे क्या कि एक नेशन स्टेट बन जाए जर्मनी बिफोर 1848। तो नेशन स्टेट्स कैसा नेशन स्टेट चाहिए? A nation states on parliamentary principles, मतलब एक ऐसा नेशन स्टेट्स हो जो पार्लियामेंट्री सिस्टम्स को फॉलो करे, जहां पे कॉन्स्टिट्यूशंस हो, जहां पे प्रेस को फ्रीडम हो और सबको एसोसिएशन को फॉर्म करने की भी आज़ादी हो। ये मिडिल क्लास वाले चाहते थे कि ऐसा एक जर्मन नेशन स्टेट बने। अब इस, इस जो, ये जो फीलिंग्स है ना, इसका इस्तेमाल कर लिया कंजर्वेटिव्स ने और जर्मनी को बना दिया स्टेट्स। अच्छा, मिडिल क्लास का ना एक और एफर्ट देखते हैं। मिडिल क्लास ने क्या किया, Frankfurt Parliament को डील किया, लीड किया। आपको Frankfurt Parliament पिछले टॉपिक में आप पढ़े होंगे, और Frankfurt Parliament जो है ना, ये क्या था, 831 का 18 जनवरी 1848 को फ्रैंकफर्ट सिटी में जो इकट्ठा हुए जर्मन नेशनल असेंबली बनाने के लिए, उसको Frankfurt Parliament नाम दिया गया। हालांकि वो सक्सेसफुल नहीं रहा। क्या, क्यों सक्सेसफुल नहीं रहा? क्योंकि उसके अगेंस्ट जो मोनार्क्स थे उन्होंने क्या किया, कंबाइंड फोर्सेस का हेल्प लेकर के, जंकर्स का हेल्प लेके और दूसरे कंजर्वेटिव्स का हेल्प लेके इस पार्लियामेंट को इरोड कर दिया, क्रश कर दिया। ये सक्सेस नहीं रहा, लेकिन यहाँ एफर्ट तो लगा ना। पर जो ये मिडिल क्लास वाले थे जर्मन का, इन्होंने एफर्ट लगाया। इन्होंने एफर्ट क्या लगाया भाई, जर्मनी को एक नेशन स्टेट बनाने का प्रयास तो किया ना कुछ हद तक, ये तो इन्होंने किया, लेकिन तब तक ये जर्मनी नेशन नहीं बन पाया। बाद में आगे चल के ये नेशंस का रूप कैसे लिया, तो इसके लीडरशिप में, इसके लीडरशिप में आगे आया Prussia. जर्मन का स्टेट का ही एक हिस्सा है Prussia, और ये आगे आया जर्मनी को यूनाइट करने के लिए। Prussia में <coughs> Prussia का चीफ मिनिस्टर था Otto von Bismarck. Otto von Bismarck का अपना एफर्ट, इसका स्ट्रगल के वजह से ये Prussia क्या किया, जर्मनी को पूरा यूनाइट किया और एक नेशन स्टेट्स का रूप दे दिया। क्या किया ऐसा इस ऑटो वॉन बिस्मार्क ने और Prussia ने? पूरे टॉपिक में एक छोटा सा एग्जाम्पल लिया गया इनके एफर्ट का। एग्जाम्पल ये है कि इन लोगों ने क्या किया, Prussia ने और ऑटो वॉन बिस्मार्क ने 3 वॉर्स किया लगभग 7 साल तक, 7 इयर्स तक इन्होंने 3 युद्ध को लड़ा, 3 अलग-अलग देशों के साथ। एक है Austria, दूसरा है डेनमार्क और तीसरा है फ्रांस। इन 3 देशों के साथ Prussia ने युद्ध किया और युद्ध करने के बाद क्या हुआ कि प्र-, ये Prussia जीता और जीतने के बाद जैसे ये जीता तो इन्होंने क्या किया, एक नेशन स्टेट बना लिया। तो ये ये सारा काम कौन कर रहा है? ये सारा काम कंजर्वेटिव्स लोग कर रहे हैं, ये मिडिल क्लास थोड़ी कर रहा है। आर्मी का इस्तेमाल करना, युद्ध करना, सब ये ऑटो वॉन बिस्मार्क ये खुद भी कंजर्वेटिव्स है। और ये लोग चाह रहे हैं क्या, जर्मनी हो एक नेशन बने। जर्मनी बन गया नेशन, जर्मनी 1871 में बन गया नेशन। और 1871 में बना तो यहाँ के राजा अनाउंस किया गया कैजर विलियम फर्स्ट को। कौन राजा बना? कैजर विलियम फर्स्ट। और कहाँ बना? तो इसका देखो प्लेस कौन सा है, हॉल ऑफ मिरर। ये कहाँ है? Palace of Versailles in France. France में क्या किया गया कि हॉल ऑफ मिरर में कैजर विलियम फर्स्ट को किंग अनाउंस कर दिया गया। जब ये सेरेमनीज हो रही थी, राजा जब ये बन रहा था, इसका राज तिलक जब हो रहा था, तो वैसे भी राजा जब बनता है ना तो बहुत सारे लोग इकट्ठा होते हैं, अलग अलग राज्य के प्रिंसेज आते हैं। यहाँ भी सेम चीज़ें हुई। यहाँ कौन कौन इकट्ठा हुआ भाई? तो जर्मन स्टेट का जितना प्रिंस था वो इकट्ठा हुआ, आर्मीज का जितना रिप्रेजेंटेटिव्स था जर्मनी के अंदर वो इकट्ठा हुए, और प्रशियन मिनिस्ट्री साथ ही साथ ऑटो वॉन बिस्मार्क, ये सब लोग इकट्ठा हुए। और इन सब के प्रेजेंट में ये कैजर विलियम फर्स्ट 18 जनवरी 1871 को जर्मनी का राजा अनाउंस हुआ। और जर्मनी एक पार्लियामेंट्री सिस्टम को फॉलो करते हुए एक कंट्री बना, नेशन स्टेट बन गया। जब ये नेशन स्टेट बना तो इन्होंने अपने कंट्री में चेंजेस किए। किस चीज़ में चेंजेस करेगा? करेंसी को चेंज कर दिया, बैंकिंग को चेंज कर दिया, जुडिशियल सिस्टम को चेंज कर दिया, और इस तरह से जर्मनी नेशन के रूप में पूरे वर्ल्ड में, पूरे यूरोप में इमर्ज हो गया। तो ये जर्मनी की कहानी थी। देखो जर्मनी आप पढ़ो या इटली पढ़ो, आपको <coughs> पॉइंट्स याद रखने की जरूरत क्या है, क्या याद रखना है? पॉइंट्स आप याद रखो ना, ये ऑटो वॉन बिस्मार्क याद रखो, Austria, डेनमार्क और फ्रांस याद रखो, ठीक है, हॉल ऑफ मिरर और पैलेस ऑफ वर्साय याद रखो। ये ये मेजर पॉइंट्स है, यही आपको ज़्यादातर रख, याद रखने का प्रयास करना है। यूनिफिकेशन अगर इतना याद रह गया, आप वहाँ पे जब आपकी बारी आएगा ना आपका एग्जाम में, तो आप आसानी से इसको लिख पाओगे। तो यही बस ध्यान में रखना है। इसी तरह से हम यूनिफिकेशन ऑफ इटली जल्द से जल्द प्रयास करेंगे आपके लिए बना दे। That's all.